सो हेलो फ्रेंड नमस्ते आप सभी को सो फ्रेंड सीबीसी के तरफ से क्लास 10 वाल स्टूरेंट को जो की 2020 मतलब की सेशन 2019-20 में एक्जाम देने वाले है उनके लिए बहुत ही बड़ी अपडेट है बहुत जादा बड़ी अपडेट है दिखें यहाँ पर जैसा कि आपको पता होगा कि क्लास 10 में सीबीसी इस साल से दो मैस का सेपरेट पेपर करवाने जारी है एक आपका बेसिक मैट रहेगा और एक आपका डिफिकल्ट मैट रहेगा तो फिर्ट सीबीसी ने यहाँ पर बताया कि अगर आप यह अगर आप एजी वाले लेते या पिर आप डिफिकल्ट वाले लेते तो क्या से क्या होगा आपके साथ क्लास 11 में जो की जानना आपको बहुत बहुत जरूरी है तो फिर्ट जो भी इस बर क्लास 10 में है जो इस बर क्लास 10 के एक्जामिनेशन में एपियर होने वाले सीबीसी के देखिए अगर यहाँ पर आप एजी मेट या पर जिसको आप बोली कि बेसिक मेट लेते है तो आप क्लास 11 में मैतेमेटिक्स लेने नहीं मिलेगा यह बात को यहाँ पर आपको ध्यान में रखना पड़ेगा जो की सीबीसी के तरफ से बहुत बढ़ी अपडेट देखिए यहाँ पर साब सब लिखा हुआ है कि दफ हर्स पेपर विल बैसिक मेटेमेटिक्स वाइल द सेकेंड इन विल बी स्टेंडर मेटेमेटिक्स मतला दीखिए फ़िंद बेसिक में होगा क्या कि आपका कोशिंद पूरा एंसी आटी में लेते हैं तो अगर आप यहाँ पर कलास 11 में अगर बारह से मेर्ट लेना चाहते हैं तो फ्रिंद आपको नहीं मिलेगा diversity तो फ्रिंद आप आ उसके लिए करना क्या पड़ेगा कि आपको जो CBHC के एक होता compartment का एक्जाम जूर में आपको जूर में फीर से एक्जाम देना पड़ेगा class 10 math का इवेन अगर आपका class 10 basic math में अगर 99 या फिर 100 marks भी इवेन आपका math में आया तो भी आपको directly class 11 में math नहीं मिलेगा अगर आपने basic math लिया होगा तो तो अपर उसके लिए आपको एक compartment का एक्जाम देना पड़ेगा जो कि आपका board के एक्जाम की दो मन्त बाद होता है अगर आप उसमें pass हो जाएंगे फ्रेंग तो ही आपको यहाँ पर class 11 mathematics मिलेगा तो फ्रेंट यह cbc के तरफ से बहुत बड़ी अपडेट है यहाँ पर साब से mention यहाँ पर मैं आपको पड़ के सुना देता हूं इपा स्टूडेंट स्कोर वेल इन basic mathematics examination and choose to pursue mathematics in class 11 he or c will have to appear for class class 10 compartmental examination तो पर जैसा कि मैंने आपको बताया कि उन सभी student को class 10 का compartment exam देना पड़ेगा अगर आपने basic को चूच किया basic math को अगर आपका बहुत अच्छा marks आता तो भी आपको compartment का exam देना पड़ेगा अगर आप class 11 में math लेना चाहते हैं तो और पर उसके बात अगर आपने standard math लिया अगर आपका मंगी चलिए कि 40 या 50 marks भी आया तो आपको एलाव हुए class 11 में आप math ले सकते हैं तो पर यह बहुत important update इसका लिए कि मैं description box में आपको provide कर दे रहा हूं देखिए दोनों math का paper यहाँ पर अलग अलग दीन होने की चांसे से मतलब कि दोनों math का paper एक ही दीन hopefully नहीं होगा okay तो अगर आप चाहते कि आप medical में जा कि कुछ बने अगर आप चाहते कि JEE में अगर जाए तो अभी आप लोग लिजेगा कौन सा subject standard mathematics basic को मच चूश किजिए अगर आपका A में PCM अगर आपका A में medical मतलब सोरी non-medical तो आप PCM को चूश करना चाहते तो आपको यहाँ पर standard mathematics को चूश करना होगा okay तो फिरन complete news का link में description box में provide कर दे रहा हूँ इसलिए मेरी आप सभी से विंती है जो कि यहाँ पर class 11 में bio लेना चाहते वो तो basic ले सकते बड़ जो class 11 में आपका लेना चाहते है mathematics जो इनको बनना है engineering या पिर PCM क्रेक करना IIT जहीं यह सब निकालना है तो उनको यहाँ पर लेना पड़ेगा standard math को ओके तो फ्रेंट link description box में जाके अभी चेक कीजिए आज के वीडियो में इतना ही लोटिंगे कुछ और topic के साथ next वीडियो में तब तक के लिए जे ही जे भारत Friends हमने और doubtnut ने मिलकर एक कमाल का WhatsApp ग्रूप class 6 लेकर 12th math वाले के लिए तयार किया Simply आपको करना क्या है कि description में link है जाके इस WhatsApp ग्रूप में आपको कोई भी math के question को अच्छे से crop करके इस WhatsApp पे send करना जैसे send किजेगा आपको 3 सेकेंड के अंदर इसका video solution मिल जागा जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपका यह देखी यह रहा आपका video solution और देखी स्क्रीन में आपको यहाँ पर video solution मिल गया कि simple link पे click किजेगा आप video पे पहुँच जाएगा तो link description box में जाकि अभी join हो जाएए